ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तो अब हम करेंगे Srimad Bhagavatam, जिसमें कि बहुत ही रोचक कथा चल रही है। आपको याद होगा कि Narada मुनि के सामने भगवान प्रकट हुए और प्रकट होने के बाद अप्रकट हो गए। हाँ, और जब वो बड़े व्याकुल हो गए और उन्होंने फिर से प्रयास किया, फिर भी वो भगवान को प्राप्त नहीं कर पाए। तो हमने समझा कैसे भगवान अपनी इच्छा से ही प्रकट होते हैं और अपनी इच्छा से अप्रकट हो जाते हैं। फिर अचानक से कहीं से एक वाणी की आवाज़ आई, हाँ, और जो कि बड़ी ही गंभीर थी लेकिन बड़ी मधुर थी। And Krishna was Krishna was हम हिमसेल्फ स्पीकिंग। हाँ, भगवान अपनी वाणी से उच्चारण किया भगवान ने, और उस उच्चारण में भगवान ने कुछ निर्देश दिए जो कि हम पढ़ रहे हैं। ठीक है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हम्म, तो Srimad Bhagavatam हम करेंगे श्लोक संख्या थर्ड, ट्वेंटी थर्ड, कैंटो पहला, चैप्टर सिक्स, श्लोक का संख्या ट्वेंटी थर्ड। तो पिछले श्लोक में अगर ये आपको याद दिलाऊं तो उसमें बोलते हैं कि हे निष्पाप पुरुष, तुमने मुझे केवल एक बार देखा है, ये मेरी प्रति, मेरे प्रति तुम्हारी इच्छा को उत्कट बनाने के लिए है, ताकि तुम्हारी इच्छा मुझे प्राप्त करने के लिए और बढ़े, क्योंकि तुम जितना ही अधिक मेरे लिए ललायित होगे उतना ही तुम समस्त भौतिक इच्छाओं से मुक्त हो जाओगे। हम्म? तो ये भगवान ने बोला। अब भगवान बोलते हैं, सत्ये सत्सेवया दीर्घयापि जाता मयि दृढ़ामति हित्वावद्यमिमं लोकम गंता मज्जनतामसि। कुछ काल तक ही सही परम सत्य की सेवा करने से भक्त मुझ में दृढ़ एवं अटल बुद्धि प्राप्त करता है। हम्म, सुना आपने, कुछ काल तक ही सही, यानी कि यदि आप थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे भक्ति में, कुछ समय तक भी, तो क्या होगा? परम सत्य की सेवा करने से भक्त मुझ में दृढ़ और अटल बुद्धि प्राप्त करता है। हाँ, क्या? क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि भगवान तो ऑलरेडी वेट कर रहे हैं कि हम भगवान की तरफ जाएं, तो जैसे ही हम कुछ कदम बढ़ाने लगते हैं तो एकदम से हमारी हाँ, रियलाइजेशंस होने लगती हैं। जैसे कि आप लोग बताते हो, ये फील हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ये परिवर्तन हो रहा है। थोड़ा सा प्रयास, अभी हमने, आप लोगों ने अभी कितना, थोड़े महीने, कुछ दो महीने, तीन महीने, चार महीने, एक साल, दो साल, इसको थोड़ा ही समय माना जाए, हाँ, इस थोड़े से समय में ही इतनी परिवर्तन आ जाते हैं जीवन में। इसलिए कुछ ही काल तक ही सही परम सत्य की सेवा करने से, परम सत्य की सेवा कौन? यानी कि भगवान की सेवा। भगवान की सेवा हम किसको कहते हैं? ध्यान रखिए हमेशा, भगवान की सेवा नौ प्रकार से हो सकती है, जो हम कहते हैं श्रवणम, कीर्तनम, विष्णु स्मरणम, दास्यम वगैरह। यानी कि प्रमुख उसमें क्या है? श्रवण करना भगवान के बारे में, उनका कीर्तन करना, श्रवणम कीर्तनम, उनका स्मरण करना, उनकी वंदना करना, आरती करना, ये सारे कार्य जो है ये भगवान की सेवा कहते हैं। तो जब भगवान की सेवा व्यक्ति ऐसा करता है तो उसके अंदर क्या होता है? मुझ में दृढ़ एवं अटल बुद्धि प्राप्त करता है, यानी कि कृष्ण में दृढ़ बुद्धि प्राप्त करता है। फलस्वरूप वह सोचनीय भौतिक भौतिक जगत को त्यागने के बाद दिव्य जगत में मेरा पार्षद बनता है।
हम्म, इस भौतिक जगत को त्यागने के बाद क्या बनता है? मेरा पार्षद ही बन जाता है, मेरे साथ ही रहता है। अभी पिछले दो दिनों से हमारी कथा नहीं हो पा रही थी, तो आप लोगों ने गोप कुमार की कहानी सुनी होगी, यदि आपने कुछ, अ, उसको रिकग्नाइज कर पाए, जो कि बृहद भागवत से है। हाँ, आपने सुना होगा, थोड़ा बहुत समझा होगा कि किस प्रकार गोप कुमार एक संसार का ही व्यक्ति था और धीरे धीरे भक्तों के संग में वो ऊपर जाता गया, जाता गया, जाता गया और अल्टीमेटली अभी वहाँ तक तो नहीं पहुँचे होंगे आप कि वो भगवान का पार्षद ही बन जाता है, भगवान के लोक में ही चला जाता है। लेकिन वो क्यों जा पाता है? क्योंकि वो कहीं पर भी सेटल नहीं होता है। अब वो स्वर्ग में सेटल नहीं होता, वो ब्रह्मा जी के लोक में सेटल नहीं होता, वो ब्रह्म ज्योति में जाने से मना कर देता है, वो ऊपर शिव लोक में जाके सेटल नहीं होता। जब वो ऊपर जाने की इच्छा करता रहता है तब अल्टीमेटली वो भगवान को प्राप्त करता है। लेकिन हम क्या करते हैं, बीच में ही किसी इसके साइड बेनिफिट से सेटिस्फाइड हो जाते हैं। जैसे कोई योग शुरू करता है, योग, हाँ, योग के यम नियम आसन प्राणायाम वगैरह जब करता है तो उसके बीच उसके अंदर योग शक्तियाँ पैदा होती हैं और वो योग शक्तियों से सेटिस्फाइड हो जाता है। हाँ, छोटा बनना, बड़ा बन जाना, हम्म, किसी को वश में कर लेना, ये सारे जो साइड बेनिफिट थे उसी से प्रसन्न होकर वहीं पे सेटिस्फाइड हो जाता है और भ्रमित हो जाता है। इसी प्रकार से हमें भक्ति में भ्रमित नहीं होना है, <clears throat> हमें सेटल नहीं होना है, हमें संसार की कोई वस्तु की आवश्यकता नहीं है, हम्म, भक्ति के बदले में। तो यहीं पर बता रहे हैं कि <clears throat> वह क्या करता है, भौतिक जगत को त्यागने के बाद दिव्य जगत में मेरा पार्षद बनता है। पार्षद बन के क्या करेंगे हम? भगवान की दिव्य लीलाओं में पार्टिसिपेट करेंगे। एंड गुड न्यूज़ ये होगी कि हमारी मृत्यु नहीं होगी, हम्म, बुढ़ापा नहीं आएगा, या हमेशा, हम्म, हमेशा हम भगवान की लीलाओं में भगवान का सेवा कर सकते हैं। तात्पर्य श्रील प्रभुपाद बताते हैं कि परम सत्य की सेवा करने का अर्थ है प्रमाणिक आध्यात्मिक गुरु के मार्गदर्शन में परम भगवान की सेवा करना। परम सत्य का क्या मतलब है? यदि आप में से कुछ लोगों को तुलसी आरती याद है तो तुलसी आरती में हम पहले, पहले ही है ना, यही गाते हैं हम, हम्म? ब्रज राधा कृष्णा पहले तो हम बोलते हैं, राधा ब्रज में राधा कृष्णा की सेवा करने का मौका मिले, हम्म? और ये तुम्हारे शरण ले तार वांछा पूरा है, कृपा करी कर तारे वृंदावन वासी। हे तुलसी महारानी, जिसके ऊपर आपकी कृपा होती है वो वृंदावन का वासी बन जाता है। लेकिन फिर बाद में, हम्म, और फिर बोलते हैं कि मोर यही अभिलाष विलास कुंज दियो वास, नयन हेरे बस सदा युगल रूपी रास। मेरे को ये कृपा दीजिए हे तुलसी महारानी कि मैं व्रज में जाके युगल जोड़ी के दर्शन कर पाऊँ, राधा कृष्ण के दर्शन कर पाऊँ। हम्म? लेकिन फिर कहते हैं यही निवेदन धर सखिर अनुगत कर। लेकिन ये काम मैं सब विमसिकली होकर नहीं करना चाहता हूँ। सखिर अनुगत, सिंपली शब्द आप समझ सकते होगे, सखी अनुगत, यानी कि जो भगवान के सखा हैं, सखियां हैं, गोपियां हैं मेनली, उनका अनुगत, यानी कि उनके डायरेक्शन में रहते हुए मैं ये दर्शन कर, कर पाऊँ, यानी कि कुछ मुझे वो सेवा देंगे, खाली दर्शन नहीं करने हैं, कुछ सेवा देंगे। जब सेवा देंगे तो भगवान के दर्शन भी होंगे, लेकिन मैं उनके अनुयायी बन के ही सेवा कर पाऊँ, ऐसा वो प्रार्थना हम तुलसी महारानी से करते हैं। तो वैसे ही यहाँ पर प्रभुपाद हम बता रहे हैं कि परम सत्य की सेवा करने को बोला गया। पर भगवान ने क्या बोला नारद मुनि को? भगवान ने बोला कि कुछ काल तक यदि तुम थोड़े समय के लिए भी सेवा करोगे तो तुम्हारी अटल बुद्धि होगी, हाँ, मेरी भक्ति में। और अटल बुद्धि से का रिजल्ट क्या होगा कि तुम मेरे धाम में आ पाओगे, मेरे पार्षद बनोगे और मेरी सेवा कर पाओगे, हाँ, दिव्य जगत में मेरे पार्षद बनोगे। तो यहाँ पर प्रभुपाद बता रहे हैं कि परम सत्य की सेवा का मतलब ये मत समझिएगा कि हम डायरेक्टली करेंगे फिर मुझे किसी की आवश्यकता नहीं है। बीच में बहुत बहुत सारे एंडे भेंडे इन्होंने बहुत सारे ये करो, साधना भरो, ये करो, वो करो। मैं और मेरा भगवान कितना बढ़िया था इस्कॉन में आने से पहले, मैं था और मेरे भगवान थे। हम्म, अब ये मेरे सामने इतने सारी दीवारें आ गई हैं। हम्म, हमें शुरू में ही हमारे शिक्षा गुरु ये बताते थे <laughs> कि कैसे आ, जब हम दूर से पहाड़ों को देखते हैं तो हमें पहाड़ दिखता है कि मैं और मेरा एवरेस्ट, हाँ दिखता है कि नहीं? आपको मनाली से भी एवरेस्ट दिखता है, सोचिए मनाली से और कई बार उत्तराखंड के कई हिल स्टेशन से आपको एवरेस्ट दिखता है, वहाँ के हिमालय की आपको रेंज दिखती है एकदम अलग, और बीच में कुछ नहीं दिखता है। ऐसा लगता है कि बस थोड़ा कार को अगर उधर को ले जाएंगे तो पहाड़ी के पीछे पहुंच जाएंगे। और जब उस पहाड़ी के पीछे व्यक्ति जाने लगता है तब उसको दिखता है अरे एक और पहाड़ आ गया, फिर और जाता है एक और पहाड़ आ गया, फिर धीरे धीरे दा-, जा, पास जाता है तो इतने पहाड़ दिखते हैं। तो वास्तव में जब हमें केवल भगवान दिखते हैं ना, जब तक समझ लीजिए हम भगवान से बहुत दूर हैं। जब हम भगवान के बीच में भक्तों को देख पाते हैं तब यानी कि हम भगवान के पास हैं, क्योंकि अब पास में हमें रियल विजन दिख रहा है कि भगवान तो भक्तों से घिरे हुए हैं। यानी कि भक्तों की सेवा करे बिना कैसे कोई भगवान को प्राप्त कर सकता है। इसलिए यहाँ बताया कि प्रमाणिक आध्यात्मिक गुरु के मार्गदर्शन में परम भगवान की सेवा करना, जो भगवान तथा नवदीक्षित भक्त के बीच एक पारदर्शी मध्यस्थ का काम करते हैं। What is the role of guru? The role of guru is कि उन भग-, भक्त को भगवान की सेवा में एंगेज करे। हम्म? कई तरीके से होता है। ऐसा नहीं है कि भक्त जो गुरु बोले कि आओ तुम आरती करो तो तुम्हें सेवा में एंगेज कर रहा है। गुरु के सारे कार्य ही भगवान को प्रसन्न करने के लिए हैं। इसलिए वो आप किसी भी कार्य में जरा डीपली जाओगे, अगर आप पूछ सकते हो कि प्रभु जी ये बताइए कि ये वाला कार्य, अम, या गुरु महाराज ये वाला कार्य कैसे भगवान की सेवा है। हमने तो सुना था कि गुरु, अ, जो भगवान की सेवा में लगाता है, बट ये वाला कार्य तो समझ नहीं आया, ये ईंटा बदरपुर लाने को आप मुझे बोल रहे हैं, ये कैसे भगवान की सेवा है? तो आपको एक्सप्लेन करेंगे, you should ask, you can ask, तो आपको बताएंगे कैसे भगवान को पसंद करता है। हम्म? तो इस प्रकार से हमें सेवा करनी है। हाँ, जो भगवान, तो गुरु का काम है भग-, भक्त को भगवान की सेवा में लगाना, हम्म? ना कि अपने को ही भगवान बना देना। नवदीक्षित भक्त में अपनी वर्तमान अपूर्ण भौतिक इंद्रियों के बल पर भगवान के परम व्यक्तित्व तक व्यक्तित्व तक पहुंचने की शक्ति नहीं होती है। ये भ्रम नहीं रखना चाहिए हमें, कभी भी नहीं रखना चाहिए कि हम भगवान को समझ सकते हैं एक दिन अपने दम पर। अतएव आध्यात्मिक गुरु के निर्देशन में उसे भगवान की दिव्य सेवा का प्रशिक्षण दिया जाता है। हुँ? क्या कोई इसमें प्रॉब्लम है बताइए, कोई समस्या है? कोई आपको प्रशिक्षण दे रहा है। हम लोग किसी कॉलेज में जाते हैं, यूनिवर्सिटी में जाते हैं, पैसे देते हैं, वो उसके बाद हमें क्या क्या करता है फिर उसको फॉलो करते हैं, हाँ तब जाके। और पीएचडी में करने पहले तो कितने लोग सीरियल बनाते थे कि पीएचडी करने कराने वाला पता लग रहा है वो कह रहा है जी मेरी सब्जी लानी पड़ेगी। हाँ जसपाल भट्टी अगर आप देखते थे तो हुँ? मेरी सब्जी लानी पड़ेगी, मेरा दूध लाना पड़ेगा, <laughs> मेरे घर का काम करने पड़ेंगे, तब तक जो है गाइड साइन नहीं करता है फाइनली। तो हम ऐसा सुनते हैं कि संसार में प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं, और यहाँ तो ज़बरदस्ती आपको बताया जा रहा है, सिखाया जा रहा है, तो इसमें समस्या क्या है? फिर भी हम किसी के अंडर में नहीं रहना चाहते हैं। इस तरह के प्रशिक्षण से भले ही वह कुछ दिनों का ही क्यों ना हो, वो जो भक्त है वो ऐसी दिव्य सेवा की बुद्धि प्राप्त कर लेता है जिससे अंततः वो भौतिक लोक में निरंतर वास करने से मुक्त जाता है, हाँ, और अल्टीमेटली भगवान का पार्षद बनता है। तो इस प्रकार से जब वो गाइडेंस में रह के से, सेवा करता है, प्रशिक्षण प्राप्त करता है, तो वो क्या बन जाता है? अल्टीमेटली भगवान का पार्षद बन जाता है। तो क्या पार्षद बनने के बाद वो भगवान को, वो भगवान उसको भूल जाएगा? आपका क्या कहना है कि कोई व्यक्ति इस प्रकार से इतना उन्नत हो गया, हाँ, उसके बाद वो गुरु को भूल गया। अब तो पार्षद बन ही गए ना गुरु, आपने बोला गुरु का काम है पारदर्शी बन के भगवान से कनेक्ट कर देना। जो व्यक्ति इतना शुद्ध हो जाएगा, मानते हैं अगर कोई इतना शुद्ध हो जाए, अगर कोई इतना व्यक्ति शुद्ध हो जाए तो आपको क्या लगता है कि वो गुरु को भूल जाएगा? अरे उसके अंदर तो इतना कृ-, कृता, क्या कहते हैं उसको, ग्रेटिट्यूड, हाँ, वो इतना ग्रे, ग्रेटफुल हो जाएगा कि वो कैसे भूल पाएगा। जैसे हम सुनते हैं ध्रुव और प्रहलाद के केस में, हाँ, जब भगवान उनके सामने आ रहे हैं तो अपने गुरु को ग्लोरीफाई करें, प्राप्त कर लिया, अब तो साक्षात प्राप्त कर लिया, दोनों नहीं, फिर भी अपने गुरु को याद कर रहे हैं, उनको ग्लोरीफाई कर रहे हैं। तो वास्तव में जो व्यक्ति ऐसा नहीं कर पाता है तो वो व्यक्ति अभी अगेन भगवान से बहुत दूर है, उसको केवल भगवान दिख रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि हमें ये सेवा जो करनी है, ये पार्षद बनने के लिए हमें गुरु हाँ, की आवश्यकता पड़ेगी, जैसा कि यहाँ बताया गया, और जिसको कि हम हमेशा उनके, उनके, उनका जो हमारे जीवन में रोल है उसको हमेशा याद रख पाएँ, ऐसी हम प्रार्थना करते हैं। मतिर्मयी निबद्धेयं ना विपद्ये कर्हिचित् प्रसा प्रजासर्ग निरोधे अपि स्मृतिश्च मदनुग्रहात्। मेरी भक्ति में लगी हुई बुद्धि कभी भी विच्छिन्न नहीं होती। भगवान नारद मुनि से कह रहे हैं मेरी भक्ति में जो बुद्धि लगाता है वो कभी डेविएट नहीं कर पाता। यहाँ तक कि सृष्टि काल के साथ ही साथ संहार के समय भी तुम मेरे अनुग्रह से तुम्हारी स्मृति बनी रहेगी। हम्म, भगवान हमें स्मृति देते हैं, हम्म, यानी कि याददाश्त देते हैं, स्मरण शक्ति देते हैं। तो बता रहे हैं नारद मुनि, मैं तुम्हें ऐसी कृपा दे रहा हूँ, हाँ, क्योंकि मैं, भगवान की कृपा से होता है, मैं तुम्हें ऐसी कृपा देता हूँ कि सृष्टि समाप्त हो जाएगी। आप जानते हैं सृष्टि का संहार होता है, हाँ, डिवास्टेशन, जब ब्रह्मा जी का रात्रि होती है, हाँ, तो सब कुछ नष्ट हो जाता है। नीचे के लोग में जन्म महर, ऊपर के लोग कुछ बचते हैं, बाकी नीचे के लोग खत्म हो जाते हैं, हम्म, हर ब्रह्मा जी के एक दिन के अंत में। तो बता रहे हैं कि जब इस प्रकार से ब्रह्मा जी का दिन का अंत होगा और नया दिन की शुरुआत होगी, नया कल्प आएगा, उस वक्त भी तुम ये सारी चीज़ें याद रख पाओगे। दिस इज वंडरफुल, नहीं? और ऐसा सिर्फ नारद मुनि के साथ नहीं है, हमारे साथ भी है, थोड़ा सा डिफरेंटली है। नारद मुनि को वो इवेंट्स भी याद हैं, हमारे साथ सिर्फ ये है कि हमारी चेतना बनी रहती है, क्योंकि भगवान बोलते हैं नेहा विक्रम नाशो अस्ति प्रत्यवायो न विद्यते। यदि कोई इस प्रोसेस में अधूरा सक्सेसफुल नहीं हो पाए यदि हम, और हमारे प्राण चले गए, तो भगवान कहते हैं मैं तुम्हारी भक्ति की रक्षा करूंगा, अगले जन्म में वहीं से भक्ति चालू करोगे जहाँ पे खत्म करी थी। ये चेतना, चेतना है जो भगवान रखते हैं। इसलिए कई बार है ना, अलग-अलग उम्र में हम अट्रैक्ट होते हैं भगवान के प्रति, कई बच्चे ही अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो इस तरह से ये नारद मुनि को स्पेशल पावर दी। चेतना तो हम सबकी भी रक्षा करते हैं। नारद मुनि को कहा तुम्हें तो एक इवेंट बाय इवेंट याद होगा। हम्म, इसी से Vyasadeva भी परेशान थे कि तुम्हें कैसे याद है पिछले कल, हाँ, आपको कैसे, हाँ, शुकदेव गोस्वामी, सब लोग, सब लोग परेशान हैं, हम लोग भी परेशान हैं, कैसे उनको एक एक इवेंट याद है। ये भगवान का आशीर्वाद उनको यहाँ मिला था। हम्म, इस आशीर्वाद का कितना लाभ है, है ना। लेकिन इस आशीर्वाद को प्राप्त करने के लिए नारद मुनि जैसा त्याग करना पड़ेगा। इसी तरह का आशीर्वाद मिला था, ये कोई एक ही घटना नहीं है। हमने भरत महाराज की कहानी सुनी, जो ऋषभ देव के सबसे बड़े पुत्र थे, कि वो भी जब मृत्यु को प्राप्त करते हैं और किसी कारण से भक्ति को पूरा नहीं कर पाते, अगले जन्म में एक हिरण बन जाते हैं। हिरण के रूप में भी उन्हें भक्ति का सारा याद रहता है, इवेंट बाय इवेंट याद रहता है। और वो क्या करते हैं, अगले जन्म में एक मंदिर के पास में रहना शुरू कर देते हैं, और मंदिर के वहाँ पे जो भी लोग भगवान का भोग उच्छिष्ट छोड़ जाते थे उसको ही खाते हैं। हम्म, और इस प्रकार शरीर त्याग देते हैं। और फिर तीसरा जन्म होता है जड़ भरत के रूप में, और उस जन्म में हिरण की भी बात याद रखते हैं, भरत महाराज के जीवन की भी बात याद रखते हैं, और इतने एलिवेटेड हो जाते हैं। कितने एलिवेटेड हो जाते हैं जानने के लिए हमारे चैनल में, हम्म, जड़ भरत का प्ले देखिए तो आपको पता चलेगा। हम्म, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि कैसे भगवान की कृपा से हमें स्मृति मिलती है। भगवान के प्रति की गई भक्ति कभी व्यर्थ नहीं होती। क्योंकि भागवत भगवान शाश्वत हैं, इसलिए उनकी सेवा में लगाई गई बुद्धि और उनके प्रति किया गया कार्य भी स्थायी है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हम संसार में कईयों के लिए बहुत कुछ करते हैं, हाँ, लेकिन कई बार लोग उसको भूल जाते हैं। हम्म, भौतिक चीज़ों की बात करें तो हमें तो खैर कोई याद रखे ना रखे, हमें इससे कोई मतलब भी नहीं है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस संसार में हम बड़ी मेहनत करके करते हैं, और वैसे तो लोग इसी जीवन में भूल जाते हैं, और अगर हम मृत्यु को प्राप्त हो गए तो अगले जीवन में तो कौन ही याद रखेगा। लेकिन भगवान के प्रति किया गई ये सेवा स्थायी है, स्थायी, इटर्नल, ये हमेशा भगवान याद रखते हैं। हम्म?
आपको याद है कि कई बार लोग पूछते हैं कि भगवान की इतनी सारी गोपियां क्यों थी या इतनी सारी रानियां क्यों थी, सोलह हजार रानियों से शादी करी। हाँ, तो हमारे बताते हैं आचार्य कि रानियां गोपियां दंत कारण्य में राम जी के सामने जब सारे ऋषि मुनि राम जी को जब वनवास हुआ तो उस वन में गए तो कई सारे ऋषि जो राम की राह देख रहे थे, राम को देख के एकदम मदहोश हो गए। और सीता भी हैरान थी इस बात को देख के कि ये साधु संत से दिखने वाले लोग राम को देख के ऐसे पागल से हो गए, सब कुछ छोड़ छोड़ के भाग के, जैसे कि उनके जीवन में जैसे कि कोई बहुत ही प्यासे को पानी मिल जाए। और सीता बहुत हैरान थी कि इतना अटैचमेंट कैसे है, हुँ? और उनके अंदर क्या इच्छा थी? उनके इच्छा अंदर राम को प्राप्त करने की इच्छा थी। वो भी एक लेडी का रोल लेके राम का, राम के साथ माधुर्य, माधुर्य समझते हैं आप, प्रेमी प्रेमिका वाला रोल जो कि माधुर्य रस होता है, उसको निभाना चाहते थे। लेकिन राम ने जी ने कहा जी मेरा तो एक पत्नी का व्रत है, इस युग में तो मैं नहीं कर सकता, इस जन्म में, इस ये जो मेरा अवतार है, इस अवतार में तो मैं नहीं कर सकता, लेकिन जब मैं कृष्ण रूप में आऊँगा तो तुम सबको, हाँ, वो सारी तुम्हारी इच्छाएं पूरी करूँगा। तो इस प्रकार से भगवान कैसे, मैं ये बता रहा था, कैसे याद रखते हैं और कैसे हमारी की गई चीज़ों के बदले में हमें ज़रूर देते हैं, वो कभी नहीं भूलते हैं। हम्म, तो ये यहाँ पर वो यहाँ पर यहाँ पे बताया जा रहा है। हम्म, तो बहुत ही अच्छी एक डिस्कशन चल रही है नारद मुनि की और भगवान की, और इसको हम जारी रखेंगे हम्म, अगले श्लोक में, जिस श्लोक संख्या 25। हरे कृष्णा। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।